मैं उससे बात करने जा रही हूँ, मैं कपड़े धोने जा रही हूँ, मैं नहाने जा रही हूँ, मैं पढने जा रही हूँ, जब इस तरह के sentences बोले जाते हैं, फ्यूचर में कोई काम होने वाल है, उसकी planning present में होने वाली है. तो इसकी जो structure होती है बनाने की वो कैसे बिल्कुल concept के साथ मैं आपको बताने वाली हूँ तो नमश्कार मैं नहावेदवान आपके सामने को नई वीडियो के साथ तो सबसे पहले हम देख लेते हैं इसको बनाने का concept क्या है जिसके हमारा sentence है मैं उससे बात करने जा रही हूँ इसमें क्या है कि आप अभी वो काम आपने किया नहीं है आप उस काम को करने जा रहे हो clear यहाँ तक तो सबसे पहले हमारा आने वाला है आपका subject subject के बाद आपकी आएगी helping verb is rm according to subject जो भी आपका subject होगो उसी के according आपकी helping verb आने वाले है उसके बाद आपको लगाना है जाने के लिए क्या लगाएंगे go और go में क्या लगा देंगे ing it means आपने यह sentence आपको यहाँ तक होगया आपका continuous में subject helping verb plus verb की first form plus ing clear उसके बाद आपको जो दूसरी verb है क्योंकि उसमें ना ने नी आया हुआ है और ना ने नी जब भी किसी verb में आ जाता है तो हमें क्या लगाना होता है infinitive क्योंकि मैं आपको कहीं वीडियो में बता चुकी हूँ कि एक sentence में दो verb हमारी नहीं आ सकती है एक sentence में जब दो verb आ जाती है तो या तो हम उसको infinitive बनाते है या उसको zero बनाते है clear और participle में भी convert करते है तो यह मैं आपको और अलग वीडियो में बताऊंगी कैसे करेंगे तो यहाँ पे हम इसको infinitive बनाने वाले infinitive क्या होता है हमारी infinitive होती है ठीक है और last में अगर हमारा कुछ बच जाता है object वो हम last में रख देते है clear तो हम sentence बनाते है मैं उससे बात करने जा रही हूं तो I am going I am going फिर infinitive बना दो to talk बात करने के लिए क्लिए क्या लगाएंगे to talk to him clear मैं कपड़े धोने जा रही हूं तो I am going कपड़े धोने को क्या बोलेंगे to wash तो यहां पे infinitive हो गया I am going to wash the cloths मैं नहाने जा रही हूं I am going to take bath ठीक है नहाने के लिए हम take verb का use करेंगे मैं पढ़ने जा रही हूं I am going to study मैं उससे मिलने जा रही हूं यह sentence आपके लिए comment box में इसका अंसर आप मुझे जरूर बताइएगा मिलते नेक्स वीडियो में have a nice day